नमस्कार, एस्ट्रो इनसाइट्स विद ऋचा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं ऋचा शुक्ला। मित्रों, आज बात होगी आपसे एक अति महत्वपूर्ण विषय पर। अति महत्वपूर्ण का मतलब है कि आप सभी लोगों को ये उत्सुकता होती है कि आप क्या करने आए हैं, आपका क्या पर्पस है और किस तरह से क्या कर्म पूरे करते हुए आप इस जीवन से निकल जाएंगे या आपका प्रस्थान होगा। कैसे आए हैं, क्या करने आए हैं और क्या आपका अल्टीमेटली आप कैसे बनकर या किस तरह से आप अपने जीवन की चीज़ों को पूरे करते हुए आप आगे निकल जाएंगे। तो ये आपकी लग्न और सातवें घर पर बहुत निर्भर करता है कि आपका जीवन किस तरह से शुरू होगा और किस तरह से उसकी समाप्ति होगी। या आप ये भी कह सकते हैं कि आप किस तरह के व्यक्ति बनकर प्रस्थान करेंगे, यानी कि इस जीवन से जाएंगे, मृत्यु को प्राप्त करेंगे। तो क्या है आपका जीवन, कहाँ से शुरू होगा और कहाँ अंत होगा, आज इसी पर बात होगी। बहुत सारे तरीके हैं आपके पर्पस को जानने के लिए। जैसा कि मैंने राहु केतु एक्सिस अपनी बनाई है एक सीरीज़ पूरी, जिसमें कि आप लोगों ने बहुत प्यार दिया उन वीडियोस पर, और आप लोगों ने उसको मतलब शत प्रतिशत सही होने के लिए आपने मुझे भर भर कर कमेंट्स दिए कि जो भी आप कह रही हैं ऐसा ही हमको लगता है। तो ये तो एक मेथड है, राहु केतु के माध्यम से जान सकते हैं, शनि के माध्यम से जान सकते हैं, लेकिन लग्न और सप्तम भाव से भी हम इस रहस्य को सुलझा सकते हैं। तो लग्न जो है वो आपका इस संसार में आपकी आत्मा का जो जुड़ने का समय है, यानी कि आपकी आत्मा जो एक शरीर रूप लेकर अपनी माता के गर्भ में है, वो इस संसार से जब जुड़ती है तब उसको लग्न कहते हैं। लग्न का मतलब जुड़ना, संलग्न हो जाना, ठीक है ना। इसीलिए हम क्या कहते हैं, शादी में लगन है, लगन की बेला है, मतलब जब दो लोग जुड़ते हैं, दो लोग एक पति पत्नी के रूप में जुड़ जाते हैं, तो लगन होती है ना, फेरे होते हैं, लगन निकाली जाती है। तो वही एक मुहूर्त है कि जब आपका शरीर इस पृथ्वी से आत्मा जुड़ती है, वो लग्न है। आपके जन्म के समय पूर्व दिशा में जो राशि उदय हो रही होती है वही आपके जन्म लग्न बन जाती है। तो यानी कि इसकी एक कोई बहुत बड़ी इस बात की प्राथमिकता होगी। हर व्यक्ति के जन्म लेने का समय फर्क है और हमारे जो जीवन की लग्न है, पहला घर है, उसका एक बहुत बड़ा पर्पस है, उसको हमको अवश्य ही ध्यान से समझना चाहिए। और जो सातवां घर होता है, यानी कि प्रकृति ने हमारे शरीर को अपने आप से, इस दुनिया से किस राशि में जब मतलब सूर्य पूर्व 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 दिशा में, वो राशि जब उदय हो रही थी तभी हम क्यों पैदा हुए। और राशियों के कारकत्व तो बहुत बड़े हैं, हर राशि का अपना मतलब है। अगर आप लोग ज्योतिष पढ़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, इन चीज़ों को बहुत डीपली समझना चाहते हैं, तो मेरे देव ज्योतिष संस्थान में कोर्सेज चल रहे हैं। पहले एक अनाउंसमेंट कर देती हूँ कि आपको अगर नक्षत्र का रहस्य समझना हो तो मेरा एक कोर्स 6 नवंबर से नक्षत्रों पर आ रहा है। ये 5 क्लासेस का एक शॉर्ट कोर्स है, लेकिन मेरी गारंटी है कि अगर आपको ज्योतिष, बेसिक ज्योतिष आती है तो नक्षत्रों का ये कोर्स आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है, आपके प्रिडिक्शन के लिए और आपको खुद को समझने के लिए भी, अपने कर्मों को समझने के लिए भी। तो वो 6 नवंबर से शुरू हो रहा है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और एक कोर्स मेरा जनवरी में दोबारा से शुरू होगा, महाज्योतिष कोर्स, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए, तो अब बात होगी कि आखिरकार हमारा पर्पस क्या है, वो राशि ही क्यों उस वक्त उदय हो रही थी जब हम जन्म लिया। प्रकृति का एक बड़ा पर्पस है इसमें, ऐसे ही नहीं कुछ भी हो जाता। और मैं आपको बार-बार कहती हूँ कि इस ब्रह्मांड में रैंडम कुछ भी नहीं है, अचानक कुछ भी नहीं है कि भाई अचानक हम उस समय पैदा हो गए, नहीं, पर्पस है। और जो सातवां घर है वो उसकी निष्पत्ति है, निर्गमन है, यानी कि उस निकलने का मार्ग भी है। हर भाव से जो सातवां घर होता है वो उसका निकास दिखाता है, निकलना दिखाता है, निष्पत्ति दिखाता है। तो लग्न से सातवां घर सातवां घर है, तो जो सातवें घर की राशि है और जो लग्न की राशि है, बस यही पूरे रहस्य को सॉल्व करती है कि क्या आप करने आए हैं और क्या आपकी आत्मा का पर्पस हो सकता है। अब मैं हर एक्सिस यानी 1 और 7, 2 और 8 के बारे में बात करूंगी और साथ में साइड में स्लाइड्स जो हैं वो चलेंगे, तो आपको ज़्यादा समझ आ जाएगा कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। तो सबसे पहले कि अगर आपकी लग्न मेष है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो आपका इसका मतलब है कि जिस वक्त आप पैदा हुए थे तो आप ये समझ सकते हैं कि ये जीवन जो है ये आप एक अकेले बहुत एक ऊर्जावान, ये जीवन की आप एक ऐसे शुरुआत कर रहे हैं जो बिल्कुल नई है, नई है, यानी एक नया जीवन आप प्रारंभ कर रहे हैं। मे बी आत्मा का ये एक नई आत्मा है, ये भी कह सकते हैं कि इस आत्मा की एक अभी नवीन बिल्कुल नया सफ़र शुरू हुआ है।
आत्मा की दुनिया बहुत अलग है, उस पर कभी बात अलग कर सकते हैं। अभी बस इतना समझिए कि मेष लग्न जो, मेष राशि जो है वो क्या है? वो एक आरंभ की, प्रारंभ की राशि है। इनिशिएटिव लेना, अपने जीवन को शुरू करने की राशि है। काल पुरुष की पहली राशि है, यहीं से मानव जीवन शुरू होता है। तो हम कह सकते हैं कि ऐसे लोग बहुत रॉ होते हैं। रॉ मतलब नाइव, नए, उन्हें बहुत दुनियादारी की समझ नहीं होती है। दो दे आर वेरी एंथुजियास्टिक, बहुत उत्साही होते हैं, ऊर्जावान होते हैं, उन्हें बहुत कुछ करना है। ऐसी मेष राशि है तो लोग ऐसे ही पैदा होते हैं मेष जिनकी लग्न होती है। एक नंबर अगर आपकी लग्न में पड़ा हुआ है तो आप अपने इस, ये आत्मा एक बिल्कुल नवीन उत्साह के साथ एक जीवन, लेकिन इसके सामने जो सातवां घर है वहां क्या नंबर पड़ा हुआ है? सात, सेवन। सात क्या है? सात है एक बैलेंस, तुला, लिब्रा। ये लग्न अगर हम होते हैं तो सातवां घर समाज होता है, हमारा स्पाउस होता है, जहां जहां हमको बैलेंस बनाने की जरूरत हो। हम जन्म तो अकेले लेते हैं, लेकिन फिर हम क्या करते हैं, समाज से घुलते मिलते हैं, फिर शादी होती है, या तो सातवां घर जो है वो हमारा प्रारंभ हम कैसे होते हैं और फिर कैसे बन जाते हैं। यानी इस आत्मा की मेष लग्न है जिसकी, उसकी जर्नी है कि ये शुरू तो बहुत नाइव, रॉ, अकेला, उत्साही, लेकिन धीरे धीरे करके ये व्यक्ति जब जीवन को समझने लगेगा, इसका जीवन आगे बढ़ेगा, तो ये बहुत ज़्यादा बैलेंस से चलने वाला, दुनिया को, दुनिया के बीच में बहुत अच्छे संबंध बनाने वाला, इसको बैलेंस की आर्ट सीखनी है। आप ये भी कह सकते हैं कि इस व्यक्ति को जिसकी मेष लग्न है, ये बहुत मैं पसंद है, अकेलापन पसंद है, मतलब अकेलापन से मतलब मैं अहम है, इसको बैलेंस करना है और इसको यही सीखना इसका पर्पस है। आप अंत में जब आप जीवन आपका बढ़ता है तो धीरे-धीरे आप मैं ना कह के हम की यात्रा पर चलने लगते हैं। आप समाज को, साथी को, लोगों को साथ लेकर चलने वाले बन जाते हैं। वहीं अगर इसका उल्टा है, यानी कि आपकी लग्न सात है, तुला है और सातवें घर में एक नंबर पड़ा हुआ है, तब क्या होगा कि आप पैदा तो बहुत सोशल होते हैं, आपके अंदर बहुत आदत है कि मतलब दुनिया को लेकर चलना है, बहुत बैलेंस बनाकर चलते हैं, समाज आपके लिए सब कुछ होता है, लेकिन धीरे-धीरे आपकी लर्निंग उल्टी है। आपकी लर्निंग है कि भाई आपको अपने आप को ज़्यादा समझने की आवश्यकता है।
आप स्वयं पर काम करने के लिए आए हैं। शुरू करेंगे आप सांसारिकता से, धीरे-धीरे मैं पर आकर आपकी यात्रा समाप्त होगी। यही आपकी लर्निंग है, यही इस आत्मा की सीख है। अब बात होगी कि अगर आपकी वृषभ लग्न है, वृषभ लग्न जो है ये काल पुरुष की दूसरी राशि, ये जहां से हम देखते हैं रुपया, पैसा, घर, परिवार, ये तीन चीजें, वाणी, ये तीन चार चीजें हम अवश्य देखते हैं दूसरे घर से, वाणी, भोजन, परिवार, धन संपत्ति। ये व्यक्ति यानी जिसकी वृषभ लग्न है, ये व्यक्ति ऐसा ही पैदा होगा जो खाने पीने का शौकीन होगा, परिवार इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण होगा, रुपए पैसे भी इसके लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे। इस व्यक्ति के लिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी, आर्थिक रूप से जो सुरक्षा है या आर्थिक रूप से अच्छी स्थिति इसके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगी। लेकिन जैसे जैसे इसका जीवन आगे बढ़ेगा, सातवें घर में राशि है वृश्चिक, स्कॉर्पियो। ये किसकी राशि है? ये है ऑकल्ट की, डिटैचमेंट की। तो ये व्यक्ति शुरुआत करेगा बहुत प्रैक्टिकल, धन के विषय में बहुत सोचने वाला, परिवार के विषय में, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे इसकी उम्र बढ़ेगी, आयु बढ़ेगी, ये अंत में एक ऐसा व्यक्ति बन जाएगा डिटैच्ड, ज्योतिष को समझने वाला हो सकता है, ऑकल्ट को समझने वाला, साधना में जाने वाला, ये व्यक्ति ऐसा बन जाएगा धीरे धीरे। और ये बात आप सौ पत्रिकाओं में लगा लीजिए, एक में भी गलत नहीं होगी। ये मेरी सालों साल की प्रैक्टिस का नतीजा है। वहीं पर अगर उल्टा हो जाएगा कि वृश्चिक लग्न आ गई और वृषभ सातवें घर में हो गई टॉरस, इसका मतलब है कि ये व्यक्ति शुरू में तो कहेगा कि मैं बहुत डिटैच्ड हूँ, मैं अलग हूँ, मैं आध्यात्मिक हूँ। ये ऐसा ही पैदा हुआ था। आध्यात्मिकता, डिटैचमेंट, साधना, एलूफ, अंदर अंदर रहने वाला, इंट्रोवर्ट। लेकिन धीरे धीरे जैसे ही इसकी उम्र बढ़ेगी, ये व्यक्ति मनी माइंडेड, पैसे को लेकर इसका ध्यान बहुत बढ़ जाएगा, व्यापार की तरफ इसका ध्यान बढ़ जाएगा, इसका ध्यान बढ़ जाएगा परिवार की तरफ। इसकी ये सोचेगा अच्छी बात करना, अच्छे पैसे कमाना, परिवार का ध्यान रखना, ये मेरी प्रायोरिटी है। ये धीरे धीरे ये व्यक्ति ऐसा बन जाएगा, जो कि इनिशियली जब पैदा होगा 10, 15, 20 साल, 25 साल आपको लगेगा ये व्यक्ति इन चीज़ों में बिल्कुल नहीं जा सकता, लेकिन उम्र बढ़ने दीजिए, वो व्यक्ति जो राशि पड़ी है वृषभ सप्तम भाव में वैसा ही बनेगा, क्योंकि इस आत्मा की यही लर्निंग है, यही कर्म है। अब तीन नंबर, अगर आपकी कुंडली में पहले भाव में तीन नंबर पड़ा हुआ है तो तीन नंबर किसका है? काल पुरुष की तीसरी राशि मिथुन राशि। ऐसे लोग हमेशा बहुत इनिशिएटिव लेने में पसंद करते हैं, बहुत टॉकेटिव होते हैं, बातचीत करना इनको बहुत पसंद होता है, घूमना फिरना, सैर सपाटा, दोस्ती, ये इनको बहुत पसंद होती है। ये कोई ना कोई आ, मार्केटिंग करना इनको बहुत पसंद होगा, सेल्स में हो सकते हैं, मीडिया में हो सकते हैं, यानी बड़े फ्लैमबॉयंट से लोग होते हैं। फ्लैमबॉयंट का हिंदी में मतलब होता है बड़े तेज तर्रार से, है ना। और इनके अंदर एक बड़ी चाइल्डिशनेस होती है, ये बड़े यंग हार्टेड होते हैं, ऐसे पैदा होते हैं। लेकिन सप्तम भाव में क्योंकि नौ नंबर पड़ा हुआ है, बृहस्पति की राशि है, अग्नि तत्व आ जाता है, तो ऐसे लोग जैसे जैसे इनकी उम्र बढ़ती है ये अकेले होते जाते हैं। अकेले से मतलब है जी जितने सोशल थे ना बचपन में या यंग एज में 25-30 साल तक, बिल्कुल वैसे नहीं रहते हैं। धीरे धीरे करके इनके दोस्त कम होते जाएंगे, क्योंकि इनको ये ज्ञान आता जाएगा कि इस बात से जीवन नहीं चलता, दोस्तों से जीवन नहीं चलता, ज्ञान से चलता है, धर्म से चलता है। शुरुआत में चाहे ये कितने भी मतलब एक टीनेजर की तरह झूठ बोलना, सही बोलना, ये सब, लेकिन धीरे धीरे इनको धर्म का ज्ञान होता जाएगा, क्या सही है क्या गलत है। ये लोग सेल्स मार्केटिंग, मैंने कहा ना, मीडिया से अपना जीवन शुरू करके धीरे धीरे कंसल्टेंसी, एडवाइज़र, इसके रोल में आ सकते हैं। इनके जीवन में एक बड़ा बदलाव होगा। और वहीं उल्टा होगा, नौ नंबर लग्न में होगा और सप्तम में तीन होगा, तो क्या होगा, शुरू तो ऐसे करेंगे ये लोग कि बहुत सीधे, बहुत धर्मवान, बहुत ज्ञानवान, लेकिन इनको क्या समझना है, इनकी आत्मा की क्या जर्नी है कि भाई ऐसे करने से काम नहीं चलता, तुमको थोड़ा स्ट्रीट स्मार्ट बनना होगा, तुम्हें अपनी बातचीत में सुधार करना पड़ेगा, तुम्हें अपने आसपास की दुनिया को देखना होगा, थोड़ी दोस्ती करो, लोगों से मिलो, नेटवर्किंग करो। ये ऐसे बन के निकलेंगे। ये एक वंडरफुल सर्किल है। और ये मैंने मैंने फिर कहूँगी बहुत हज़ारों पत्रिकाओं पर देखने के बाद आज आपसे बात कर रही हूँ। अब आएंगे कर्क लग्न। किसी की भी पहले भाव में अगर चार नंबर है, कर्क राशि है, तो क्या है कि आप काफ़ी इमोशनल हैं, आप इमोशनल हैं, आपका नेचर बहुत मदरली है, नर्चर करते हैं, सबसे ज़्यादा आप इमोशनल हैं और आप बहुत आराम पसंद हैं। चौथा भाव कालपुरुष का सुख का होता है, तो कर्क राशि जो है वो सुख पसंद है, आराम करें, घर में रहें, घर बढ़िया हो, आपको अच्छी माँ मिल जाए, आपके अंदर अपनी माँ के भी बहुत लक्षण होते हैं, आप आराम पसंद होते हैं, घर आपको बहुत पसंद होता है, घर के सुख सुविधाओं को आप इंजॉय करना चाहते हैं, ऐसे आप पैदा होते हैं और इमोशनल होते हैं। लेकिन जब जर्नी की बात होगी, इस महात्मा की यात्रा की बात होगी, तो सातवें घर में दस नंबर है, दस नंबर मकर, जिसको मैं कहती हूँ मरकर, ये जितना आराम पसंद होगा ये व्यक्ति, या जितना इमोशनल होगा, ये उतना ही धीरे धीरे करके प्रैक्टिकल वर्क, मतलब वर्कहोलिक जिसको आप कहते हैं, और अपने कार्य में, जीवन में बहुत आगे बढ़ना चाहेगा और बढ़ेगा भी। अगर ग्रह अच्छे हैं इसकी कुंडली में, तो ये व्यक्ति मतलब केवल और केवल काम पसंद हो जाएगा। यही इसकी सीख है कि भाई सुख और आराम में आपने जन्म लिया है, लेकिन आपको काम करना है। आपके जीवन की लर्निंग है मरकर भी काम करो, वर्क हार्ड, अगर आप अपने जीवन को आगे बढ़ाना चाहते हैं। ये इंदिरा गांधी जी की कुंडली का एक बहुत बड़ा उदाहरण है। उनकी कर्क लग्न थी, शुरू में वो बहुत डरपोक, इंट्रोवर्ट, सहमी हुई एक लड़की थी, इसीलिए पॉलिटिक्स में उनको गूँगी गुड़िया का नाम दिया गया था। पर आपने फिर क्या देखा, उसी महिला को आयरन लेडी भी कहा गया। गूँगी गुड़िया को आयरन लेडी कहा गया क्योंकि उनके सप्तम भाव में मकर राशि थी, जो कि काल पुरुष का दशम भाव है, जहाँ सूर्य सबसे तेजी से चमकता है। यानी धीरे-धीरे करके आप अपनी वो इमोशनल चीजें, छोटी-छोटी बातों में दुखी हो जाना छोड़कर आप प्रैक्टिकल होते हैं और चमक जाते हैं। और अगर यही उल्टा हो जाएगा, 10 नंबर ऊपर हो जाएगा, लग्न में मकर आ जाएगा, सातवें में कर्क, उल्टा हो जाएगा। शुरू करेंगे आप अपना जीवन एक वर्कहॉलिक की तरह। आप हो सकता है बहुत बड़े किसी पद को पर पहुँच जाएँ, आप सीईओ बन जाएँ, लेकिन फिर क्या करेंगे, फिर आप उसको छोड़ सकते हैं। धीरे-धीरे करके आपका दिमाग कहाँ जाएगा, समाज सेवा पर जा सकता है, हीलिंग पर जा सकता है, लोगों को नर्चर करने में, लोगों को सही राह दिखाने में आप धीरे-धीरे प्रैक्टिकल से इमोशनल होते जाएँगे। और आपको लगेगा जीवन में सब कुछ पैसा कमाना, बड़े आदमी बनना नहीं है, लोगों से जुड़ना, लोगों की दिल की बात सुनना, ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप कोई देखें, कोई, कोई व्यक्ति बहुत सफल था और फिर उसने छोड़कर वो किसी एनजीओ से जुड़ गया, ये, ये क्या कर सकते हैं, मकर लग्न के व्यक्ति ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि सातवां भाव कर्क में पड़ गया है। नाउ कमिंग टू 5, सिंह राशि अगर आपकी होती है तो यानी कि आप बिल्कुल राजा की तरह पैदा होते हैं। राजा क्या होता है, अकेला है, अनुशासन पसंद है, उसकी चॉइस बहुत स्ट्रांग है, है ना, सबके ऊपर रूल करना आपकी आदत है। आप किसी बड़े सरकारी पद पर हो सकते हैं, अच्छे परिवार में आप जन्म ले सकते हैं, कुछ भी, लग्न सूर्य की है तो आप काफ़ी इंकलाब पसंद, मतलब अपनी आज़ादी पसंद, स्ट्रिक्ट, एरोगेंट, कुछ भी हो सकते हैं। राजा का जो भी स्वभाव आप सोच सकते हैं। इस आत्मा ने क्या करना है, क्या इसकी जर्नी निर्धारित की है प्रकृति ने। 11 नंबर कुंभ राशि पड़ गई है आपके सातवें घर में। आपको सीखना है नेटवर्किंग, आपको अपने राजा होने को छोड़ना होगा, आपको काम करना होगा एक टीम में कि भाई टीम कैसे चलती है, लोगों को साथ लेकर कैसे चला जाता, लोगों के साथ मिलकर कैसे चला जा सकता है, किस तरह से जीवन में क्रांति लाई जा सकती है, लोगों को मोटिवेट किया कैसे जा सकता है। कुंभ वाले लोग काफ़ी अच्छे मोटिवेटर्स हो सकते हैं।
तो आप ये सीखने आए हैं कि नेटवर्किंग, लाभ कैसे कमाया जा सकता है, समाज को कैसे बदला जा सकता है। ये अकेले नहीं बदला जा सकता, मिलकर हम कुछ बड़ा कर सकते हैं। सिंह लग्न वालों का ये जर्नी होती है। कुंभ लग्न अगर ऊपर हो गई, सिंह नीचे आ गई, जैसा कि आप स्लाइड में देख रहे हैं, तब क्या होगा? पैदा तो आप ऐसे ही होंगे कि भाई नेटवर्किंग को, समाज को, सबको पसंद करते हैं। आप एक बहुत सोशल व्यक्ति हैं, आप बहुत ज़्यादा इस चीज़ को पसंद करते हैं कि मुझे रिवॉर्ड मिले, मुझे अप्रिसिएशन मुझे मिले, इस तरह से। लेकिन धीरे-धीरे करके आपको जब ये सब मिलता है तो आप धीरे-धीरे एरोगेंट होते जाते हैं। सिंह राशि के लक्षण आप लेते जाते हैं, क्योंकि सप्तम भाव में सिंह आ गया है। सिंह अकेला होता है, है ना, थोड़े अकेले होते हैं ऐसे लोग। फिर धीरे-धीरे करके आप अकेले हो जाते हैं, आपको लगता है कि बहुत कर लिया, अब मैं अपने टर्म्स पर अपनी ज़िंदगी को जीऊँगा। तो शुरुआत ऐसी, अंत ऐसा, या जीवन का आगे का भाग ऐसा। अब कन्या राशि यानी कि कन्या लग्न 6 नंबर लग्न में पड़ा हुआ है, तो ये क्या है? ये 6 नंबर जो होता है ये दिशा दिखाना, ये बहुत प्रैक्टिकल राशि है, बहुत बहुत प्रैक्टिकल राशि है। ऐसे लोगों के अंदर समाज को बदलने का, दिशा दिखाने का, प्रॉब्लम सॉल्वर, सेवा कार्य करने वाले, डॉक्टर्स, हीलर्स, लॉयर्स, ये सब 6 नंबर की लग्न वाले हो सकते हैं, क्योंकि आप इसीलिए आए हैं। लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व करें, उनको हील करें, आप समाज को कुछ दिशा दिखाने। कन्या राशि का मतलब होता है टॉर्च बेयरर, समाज को बड़ा कुछ बड़ा देना, बड़ा बनाना, तो इस तरह के आप ज़रूर, यानी आपका एम बड़ा है। ऐसे लोग थोड़े फॉल्ट फाइंडिंग भी होते हैं, है ना, इसीलिए ऐसे लोग सीए वगैरह भी हो जाते हैं, ऑडिट वगैरह भी करते हैं। 6 नंबर कन्या राशि, आपकी जर्नी क्या है? 6 के नीचे क्या आएगा? 12। आप बहुत वर्कहोलिक होते हो, हमेशा आप इन्हीं सेवा कार्यों में लगे हुए हो, लेकिन 12 नंबर जो, अ, मीन राशि है वो थोड़ी फन की राशि है, आनंद की राशि है। तो धीरे-धीरे जब आपका जीवन आप ऐसे शुरू करते हैं वर्कहोलिक होकर, लेकिन धीरे-धीरे आप सोचते हैं जीवन में थोड़ा फन भी करना चाहिए, मुझे कुछ यात्राएं करनी चाहिए, मुझे कुछ धर्म से जुड़ना चाहिए, मुझे खर्चा भी करना चाहिए, मैंने इतना कमा के रख लिया, क्या फ़ायदा। तो आप खर्चा करने लगते हैं, घूमने लगते हैं, आपको आनंद अच्छा लगने लगता है, थोड़े से आप फन ओरिएंटेड हो जाते हैं, आप थोड़े बड़े दिल के भी हो जाते हैं, यात्राएं आपको पसंद आने लगती हैं, घूमना फिरना आपको अच्छा लगने लगता है, तो आप एकदम बदल जाते हैं। इसी तरह मकर, अ, मीन लग्न आ गई और कन्या नीचे आ गया, तो पैदा तो होते हैं आप बहुत फन लविंग पर्सन, है ना, घूमना फिरना मस्ती ये आपको पसंद होता है। लेकिन धीरे धीरे करके आपको रियलाइज होता है इससे काम नहीं चलेगा, तो क्या करते हैं आप वर्कहोलिक होते हैं।
आप अपने काम में पहले तो पचास कमियां निकालते हैं, फिर आप धीरे धीरे करके उनमें सुधार करते हैं और फिर सुधार करके आप समाज सुधारक तक बन सकते हैं। ये ध्यान रखिएगा कि कहाँ आप बिल्कुल फन लविंग थे और कहाँ आपने कोई चीज़ आपको एकदम आपके जीवन में ऐसी हो गई कि उसने दिशा बदल दी कि नहीं, अब तो मैं कुछ ऐसा काम करूँगा जिससे समाज की इस बुराई को मैं दूर कर दूँ। इस तरह के व्यक्ति बदल जाएंगे एकदम से अगर मीन लग्न है और सातवें घर में छह नंबर है। ये अभी स्पाउस और ये सब भूल जाइए, ये सातवां घर आपके लिए क्या कहता है, आज इसी पर बात हो रही। तो ये कन्या और मीन का। अब तुला राशि यानी कि तुला लग्न हो गई, सात नंबर पड़ गया तो क्या होगा? ये जो मैं अभी मैंने पहले बात की थी ना मेष वाली, बस वही उल्टी हो जाएगी। तो ये छह जो स्थितियां हैं, जो आप जो अगर तुला लग्न के हैं तो आपको वीडियो शुरू से देखना होगा, क्योंकि उसमें जहां पर मैं मेष और तुला की बात कर रही हूं वहीं पर तुला और मेष की भी बात कर रही हूं। तो इस तरह से आप इस वीडियो को देखें, अपनी लग्न को समझें और, और आप अपने जीवन में इस तरह के परिवर्तन लाने के प्रयास भी करें। कई बार होता है कि हमें समझ नहीं आता कि हमारे लिए क्या करना अच्छा है। जैसे आपकी कर्क लग्न है तो आप इंट्रोवर्ट हैं, इमोशनल हैं और आप वैसे ही बने हुए हैं। नहीं, आपको बदलना है, आपको वर्कहोलिक होना है, आपको ऊंचा सोचना है, बड़ा करना है। और जब आप ये सोचने लगते हैं तो आप अपने जीवन के पर्पस को फुलफिल करने लगते हैं। और जब हम अपने जीवन के पर्पस को फुलफिल करने लगते हैं तो हम एक अच्छा जीवन जीने लगते हैं, एक प्रसन्नतादायी जीवन जीने लगते हैं, एक कंटेंटमेंट, संतुष्टि का जीवन जीने लगते हैं, क्योंकि हमें लगता है हाँ यही हम करने आए थे। अगर कर्क लग्न वाला लगातार इमोशनल बना रहे, काम नहीं करे, ऊंचा नहीं सोचे, तो फ्रस्ट्रेट हो जाएगा, डिप्रेशन में चला जाएगा। आपको वो परिवर्तन अपने अंदर सब प्रयास लाने चाहिए। नेचर तो ट्राई करेगा ही कि वो आपके अंदर आए, लेकिन जब आपको पता है कि यार ये मेरी जर्नी है, ये मेरा गंतव्य है, तो आपको उस पर ही काम करना चाहिए। किसी की कन्या लग्न है, जैसा कि मैंने अभी बताया कि बहुत वर्कहोलिक होते हैं, जीवन को बड़ी शुष्कता के साथ जीते हैं। ऐसा मत करते रहिए। आपका पर्पस है थोड़ा आनंद भी कीजिए, थोड़ा घूमना फिरना भी कीजिए, है ना। ये आपकी सीख है, यही आपका बैलेंस है। जीवन में कुछ और नहीं है, बस बैलेंस बनाना ही तो एक कला है, और ये कला जिसने सीख ली उसका जीवन सफल। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहा होगा, और अगर ऐसा है तो ये लाइक कीजिए, शेयर कीजिए मित्रों के साथ, और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।